हलो ब्रीवन, एकजाम वारियर में आप सभी का स्वागत है, दोस्तों जैसे आप सभी को पता है कि हम लोग साइन्स का रिविजन कर रहे थे, कल की क्लास में हमने साइन्स के लगभग 300 प्रशनों को डिसकस किया था, अगर आपने वो क्लास नहीं देखी है तो प्लीज चनल प जाके देख सकते हैं, आज की इस कलास में हम लोग बचे हुए प्रशनों को देखेंगे, दोस्तों यह वीडियो सभी के लिए इंपोर्टेंट है, तो आप लोग वीडियो को लास्त तक ध्यान से ज़रूर देखिएगा, और अगर आप इसका पीडियाप चाते हैं, तो जो सूचक होते हैं, इंपोर्टेंट प्रशन है, लाइकेन किसके सूचक होते हैं, तो वाय प्रदूसर के सूचक होते हैं, लाइकेन, और यह जो लाइकेन होता है, यह कवक और सैवाल, लाइकेन, कवक और सैवाल के बीच सहजीवी सम्मंद दरसाते हैं, यानि जो लाइकेन हो से प्राप्त होता है ये सिनकोना नामक ब्रिस्या प्राप्त होता है और कुनायन दवा किसकी दवा है ये मलीरिया की दवा है ठीक है मलीरिया की दवा है कुनायन और किस से प्राप्त होता है तो सिनकोना नामक ब्रिस्या प्राप्त होता है मलीरिया की बात करें तो मलीरिया किस होता है वो इसका वाहक मच्छर होता है इसको भी आप लोग ध्यान रखिएगा नेक्स बढ़ते हैं फूल गोभी का खाने योग्य भाग का उन्सा होता है तो पुस्प क्रम ठीक है उस्प क्रम को खाते हैं समानता अंकुरण के लिए किसकी आवसकता नहीं होती है करा समानता अंकुरण के लिए किसकी आवसकता नहीं होती है तो प्रकास की देखिए अंकुरण के लिए मुखरूप से क्या चाहिए होता है तो जल ऑक्सिजन और उचित तापमान ठीक नेक्स है तना काट आम तोर पर क इसके प्रवर्धन के लिए प्रियोग किया आता है, तो गन्ने के लिए किया आता है, ठीक है, गन्ना, next नारियल का खाने योग्य भाग काउंसा होता है तो भुरूण पोश होता है ठीक है भुरूण पोश next आमके पौधे का वानास्पतिक नाम क्या है तो मैंगी फेरा इंडिका इसका वानास्पतिक नाम है next निसेचन क्रिया क्या है तो एक नर युगमक का अंडाड से सन्यूजन क्या कलाता है निसेचन एक नर युगमक यानि आपका जो सुक्राड होता है ठीक है सुक्राड का अंडाड से सन्यूजन यानि मिलन क्या होता है तो आपका निसेचन होता है Next, संसार का सबसे बड़ा पुस्प कौन सा है? संसार का सबसे बड़ा पुस्प आपका रिफलेक्सिया होता है, ठीक है? रिफलेक्सिया संसार का सबसे बड़ा पुस्प है. नेक्स्ट बढ़ते हैं, जीवन चक्र की द्रिष्ट से पौधे का सबसे महत्पूड अंग काउन सा है, तो आपका पुस्पुजु होता है, सबसे महत्पूड होता है जीवन चक्र की द्रिष्ट से, नेक्स्ट, मानो सरीर में रक्त का सुद्धी करण कहां पर होता है, मानो सरीर में रक्त का सुद्धी करण कहां पर होता है, तो आपका वरिक्क में होता है, यानि किड्नी में होता है, ठीक है, नेक्स्ट, सफेद रक्त करण यानि डवलू बीसी, डवलू बीसी का मुख्य कारी क्या होता है important है सभी को पता होगा तो रोग प्रत्रोधक छमता धारण करना इसका प्रमुक कार होता है अच्छा WBC का अगर बात करें जीवन काल कितना होता है तो 13 से 20 दिन का इसका जीवन काल होता है ठीक है next राजस्थान में तावे का विसाल भंडार किस छेत्र में इस्तित है तो आपका खेत्रडी में इस्तित है खेत्रडी आपका ये तावे के लिए प्रशुद्ध है और कहां पर है ये तो राजस्थान मे ठीक है, नेक्स है, भारत की प्रमुक धान फसल कौन सी है, भारत की प्रमुक धान या खद्यान फसल कौन सी है, तो आपका चावल होता है, ठीक है, चावल, नेक्स्ट, पत्यों के दो मुख्य कारी क्या होते हैं, पत्यों के मुख्य कारी क्या होते हैं, तो आपका प्रकास संस लेसरण वा वास्पु सरजन यह आपका किसके कारे होते हैं तो आपका पत्यों की ये कारे होते हैं Next Dr. Chitrkar सिल्पकार आधिके द्वारा उपियों कि ये जाने वाले कैल्सियम सल्फिट का लोगप्री नाम क्या है तो इसे क्या कहाता है तो plaster up Paris कहा जाता है plaster up Paris इसका अगर रसानिक नाम बात करते हैं क्या होता है तो calcium sulphate hemihydrate इसका क्या होता है रसानिक नाम होता है फार्मूले की बात करते हैं तो C-A-SO-4 into half S2O होता है ठीक है इसमें आपका क्या होता है आदा जल होता है यानि half S2O होता है या आपका इसका फार्मूला है ध्या नखिया प्लास्टर आप पेर इसका नेक्स्ट सोने के अभ भूशड बनाते समय उसमें काउंसी धातु मिला जाती है तो उसमें ताबा मिला जाता है ठीक है ताबा का प्रयोग किया जाता है नेक्स्ट निमलकित में से सबसे भारी धातु काउंसी है सबसे भारी धातु काउंसी होती है तो ओस्मियम जो होती है सबसे भारी धातु होत होता है ठीक है next रात्र में पेड़ के नेचे सोना हानिकारक होता है क्योंकि पेड़ छोड़ते हैं important question है रात्र में पेड़ के नेचे सोना हानिकारक होता है क्योंकि उसमें पेड़ पौधे carbon dioxide को क्या करते हैं छोड़ते हैं देखे जो पौधों में स्वसन की प्रकिरिया होती है ये दिन में भी होती है और रात में भी होती है और स्वसन की प्रकिरिया में पौधे क्या करते हैं oxygen यानि O2 को क्या करते हैं यह लेते हैं यानि इसका और सिर्फ दिन में होता है क्योंकि इसके लिए प्रकास सही होता है और इसमें क्या होता है इसमें पौधे क्या करते हैं CO2 यानि carbon dioxide को क्या करते हैं? इसका associate करते हैं, यानि इसको लेते हैं और बाहर क्या निकालते हैं? तो आपका oxygen को क्या करते हैं? यह बाहर निकालते हैं. तो रात्र गनी प्रचूर मात्रा में कौन सा तत्त होता है? माना स्वरीर में प्रचूर मात्रा में कौन सा तत्त होता है तो ऑक्सिजन होता है ठीक है ऑक्सिजन टमाटर स्वास में पाया जाता है तो अरस्तु को माना जाता है अरस्तु को जन्त विग्ञान का पीटा कहा जाता है किस पौधे का फल भूम के नीचे पाया जाता है तो जो आपका मुंगपली होता है इसका फल कहां पर होता है तो जमीन के अंदर होता है नेक्स्ट कोस्का को एक निश्चित रूप कौन परदान करती है तो आपका कोस्का भित परदान करता है तो आपका कोस्का भित परदान करता है ठीक है कोस्का भित और जो कोस्का भित्ती होती है किसमें पाया जाती है तो आपका पादप कोस्का में पाया जाती है अच्छा ज इसके द्वारा पराप्त होता है तो 클loroplast के द्वारा यानि हरितलवक के द्वारा और कावसा होता आपका本当 ब्लॉtafter शिल्टेखर Hangके नैक्स्ट है राष्टी पर्यावरन अभियांतर की संस्थान कहा श्ती था important है राष्टी पर्यावरण अभियांत्र की संस्थान ये कहाँ पे है तो आपका नागपुर में स्तित है ठीक है नागपुर में next भूरी क्रांति किस्चे समन्द थे भूरी क्रांति का समन्द किस्चे है तो आपका उरवरकों के उत्पाद से और बरको के उत्पाद से नेक्स्ट, मादा पसू में बच्चे पैदा होते समय कौन सा हार्मोन अधिक सक्करी होता है मादा पसू में बच्चे पैदा होते समय कौन सा हार्मोन सबसे अधिक सक्करी होता है तो आपका ओक्सिटोसिन नेक्स्ट भारत का कौन सा राज एसिया की अंडे की टोकरी के नाम से जाना जाता है तो आंध प्रदेश को कहा जाता है एसिया की अंडे की टोकरी नेक्स्ट भारती पसूची किस्सा अनुशंधान कहा इस्तित है भारती पसूची किस्सा अनुशंधान ये कहा पर है तो बरेली में इस्तित है ठीक है बरेली में नेक्स्ट लाल क्रांती किस्स समनित है लाल क्रांती का समन्ध किस्स है तो मांस उत्पादन से है लाल क्रांती क का श्रमंद नेक्स्ट मुर्ग्यों की सबसे खतननाग विमारी कौन सी है मुर्ग्यों में सबसे खतननाग विमारी कौन सी होती है तो जो रानी खेद ठीक है रानी खेद याप इसकी इसकी विमारी है तो मुर्ग्यों की विमारी है ये नेक्स्ट दूद का घनत किस यंत्र की स रहायता से ज्यात किया जाता है तो लेक्टो मीटर से ठीक है लेक्टो मीटर नेक्स्ट भारत में सरवाधिक पसुधन किस राज में पायाता है भारत में सरवाधिक पसुधन किस राज में तो उत्तर प्रदेश में सरवाधिक पशू नेक्स्ट निमलिकित में से किसके दूद किसके दूध में वसा की सरवाधिक मात्रा पाई आती है तो आपका रेंडियर गरीबों की गाय के नाम से किशि जाना आता है तो गरीबों की गाय बकरी को कहा जाता है नेक्स्ट, दुधारू गाई की मुख्य पहचान क्या होती है, तो अयन पूर बिक्सित होता है, दुग्ध नलिका उभरी रहती है, दुग्ध नलिका टेड़ी मेड़ी होती है, यह आपका क्या होता है, दुधारू गाई की पहचान होती है, नेक्स्ट है, भारत में सबसे जादा बकरियां किस सराज में पाई आती है, सबसे जादा बकरियां किस सराज में, तो आपका उत्तर प्रदेश में सरबादिक बकरी, नेक्स्ट, उनके लिए बिख्षाद, पस्व, पस्मीना क्या है, तो आपका जो पस्मीना होता है, क्या है, तो आपका बकरी से प्राप्थ होता है, next, किस अस्तंधारी के दूद में जल की मात्रा सबसे कम होती है, तो मादा हाथी में सबसे कम होती है, next, केंदरी भेड यवम उन अनुसंधान केंदर कहां पे है, तो आपका देहरदून में इस्तित है, देहरदून उत्राखन में, next, मनुस के सरीर में एंट अमीबा हिस्टोलिटिका कहां पायाता है, यह आत्मे पायाता है, तो रुनाल्ड रोस ने खोजा था, important question है, next बढ़ते हैं, निमन मेंसे किसमें रक्त नहीं होता, केंद वो स्वसन करता है, नेक्स्ट है निमलिकित में से किसे जेली फिस के नाम से जाना जाता है तो औरिलिया को जेली फिस के नाम से जाना जाता है नेक्स्ट निमलिकित में से किसके अधपके मांस को खाने से फीता क्रिमी मनुस की आत में पहुशता है तो सुवर के अधपके मांस को खाने से नेक्स्ट केचुए में कितनी आखे होती है तो केचुए में आखे नहीं होती है ध्यान किएगर ठीक है कोई भी नेतर नहीं होता है नेक्स्ट तितली की आखे रात में क्यों चमकती है तो टेपिटम लुशिडम के करण रात में तितली की आखे चमकती है Next, समूद्री घोडा किस वर्ग का उधारन है? Important है, समूद्री घोडा किस वर्ग का उधारन है? तो मतस्य वर्ग का या उधारन है? ठीक है? मचली वर्ग का Important प्रेशन है ये Next, निमन में से Мलीरिया रोग का वहक कांश है? Mal JAKE Kaun चा होता है? अभी बने बता था मादा एनाफलीज मच्छर, मलीर्य क्या होता है, वाहक मच्छर होता है, और मलीर्य किस से होता है, तो प्रोटो जोवा से होता है, नेक्स्ट है, सबसे विसायली मच्छली कौन्ची है, सबसे विसायली मच्छली कौन्ची, तो आपका पासाण मच्छली सब सबसे विसायली मचली होती है, next, सबसे बड़ा जीवित पच्छी काउन सा है, important है, सबसे बड़ा जीवित पच्छी, तो आपका सुतुर मुर्ग होता है, ठीक है, सुतुर मुर्ग, next, निमलिखित में से घोसला बनाने वाला एक मात्र साप काउन सा है, घोसला बनाने वाला ए क्रिस्टेशस किसका औलगे नाम है तो यह मौहर का बैज्यानिक नाम है next सबसे विशाल जीवित अस्तनपाइ प्राणी स सबसे विशाल जीवित अस्तनपाइ प्राणी कौह सा है तो आपका ब्लू हें यानि नीली हें नेक्स्ट, निम्न्वेस सबसे छोटा पच्छी कौँँसा है, सबसे छोटा पच्छी कौँसा है, तो हमिंग बड़, यह क्या है, सबसे छोटा पच्छी है, नेक्स्ट, तारपीन का तेल किस से प्राप्त किया जाता है, तो चीड से प्राप्त होता है, यह तारपीन का तेल, next, समान प्रियोग में आने वाला मसाला, long, कहां से प्राप्थ होता है, important है, BPC के दौरा पूछा गया प्रशन है, समान प्रियोग में आने वाला long, कहां से प्राप्थ होता है, तो full की कली से यह प्राप्थ होता है, long नेक्स्ट, भूम में पौधों की जड़े, जड़ों के लिए उपलब्द जल होता है, तो काउन साब का केसिका जल? नेक्स्ट प्रकास संसलेशन की क्रिया कब होती है अभी मने बता था सिर्फ इसमें क्या होता है सिर्फ दिन में होता है प्रकास संसलेशन की क्रिया सिर्फ दिन में कुसका के भीतर स्वसन का केंदर कांसा होता है तब का माइटो कॉंड्रिय होता है और इसे क्या कहाता है इसे कुसका का पावर हाउस भी कहा जाता है इंपोर्टन प्रशन है ये नेक्स्ट है मानोशरीर में पित का मुख्य कारे क्या होता है तो वसा का एंजाइम द्वारा पाचन करना क्या होता है पित का मुख्य कार होता है ये वसो क्या करता है ये छोटे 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 टुकुडों में तोड़ देता है ठीक है नेक्स्ट है वह यंत्र जिसके द्वारा तने की व्रिद्धी दर सही रूप से नापी जाती है कौन सा होता है तो आपका अग्जिनों मीटर के द्वारा नापी जाती है ठीक है अग्णी निर्जारो किस से समनित होता है अग्णी निर्जारो किस समनित है तो आपका ये सेव का रोगा है ठीक है सेव का दोस्तों इसमें जितने भी प्रस्ण है किसी न किसी जाम में सारी पूछे गये हैं तो इसलिए सारी प्रस्ण इंप्वार्टेंट है आपके लिए ठी next है, मानो शरीर में लाल रक्त कडिकाओं का निर्माड कहां पर होता है मानो शरीर में लाल रक्त कडिकाओं यानि RBC RBC का निर्माड कहां पर होता है, तो अस्तिमत जमें होता है यह important है, और RBC में ध्यान रखे क्या पाजाता है हीमोगलोबिन पाज आता है, हीमोगलोबिन पाज आता है, RBC में, next, जब हम बकरी या भेंड का मांस खाते हैं, तब हम किस प्रकार के उभोगता हैं, तो हम किस प्रकार के उभोगता हैं, तो हम दुत्तियक उभोगता में आते हैं, देखिए, सबसे पहले क्या आता है, आपका उत्पादक आता है, उत्पादक में आपके पेड़ पौधे आते हैं, उसके बाद आपका प्रात्मिक उभोगता होता है, प्रात्मिक में आपका क्या होते हैं, यह साकाहरी होते हैं, यानि जो पेड़ पौधे पर निर्भर होते हैं, नि उत्पादक पर निर्भर होते हैं, क अगर हम बकर या भेण का मांस खाते हैं, तो क्या दुतियक भोगता है, नेक्स्ट, यदि जलका प्रदूषण वर्तमान गत्से होता रहा, तो अंत्ता, तो इसका उतर नहीं दिया है, तो उसको उन्छोड़ देते हैं, ठीक है, नेक्स्ट, जनसंख्ख्या का अध्यान क्या क हलाता है, तो डेमोग्राफी कहा जाता है, ठीक है, डेमोग्राफी, नेक्स्ट, मनुस की तवचा किस अस्थान पर सबसे मोटी होती है, करा मनुस की तवचा जो होती है, किस अस्थान पर सबसे मोटी होती है, तो तलवे पर, तलवे पर क्या होती है, सबसे मोटी होती है, न गैं नेक्स्ट है मानो शरीर में किस अंग की हड्डी सबसे λम्बी होती है कलाया था प्रस्चन एग आपका अर्ण जानकिसका नाम क्या है उस हड्डी का तो आपका फीमर ठीक है फीमर नेक्स्ट अ उन्द्रधनुस बनने का कारण है, तो वाई मंडल में सूर्की किडों का जल की बूधों द्形 με कोता परवर्दन ठीक है इंधनुस का करणड है नेक्स है सूर का ताप किसके द्वारा नापा जाता है तो सूर का ताप जो है का पाइरो मेटर से नापा जाता है ठीक है पाइरो मेटर और जो हिमांक होता है, कितना होता है, तो 0 degree Celsius होता है, नेक्ट बढ़ते हैं, तरंग का वेग V और आवरित्ती N तथा तरंग देर्ट लिम्डा में क्या सम्मध होता है, तो आपका V बराबर क्या होता है, N लिम्डा होता है, नेक्स्ट, निउन्तम संभोताप कितना होता है, निउन्तम संभोताप यानि परम शून ताप, परम शून ताप कितना होता है, तो आपका माइनस 273 degree Celsius, नेक्स्ट निमलिकित में से किसमें विशिस्ट उस्मा का मान सर्वोच होता है most important है किसमें विशिस्ट उस्मा का मान जो होता है सर्वोच होता है तो आपका जेल में क्या होता है सर्वोच होता है विशिस्ट उस्मा का मान नेक्स्ट, प्रकास का वेग अधिक्तम किसमें होता है, मैंने बता था, प्रकास का वेग सबसे अधिक कहां पे होता है, तो आपका निर्वात में होता है, और प्रकास की चाल कितनी होती है, तो तीन गुड़े, दस की घात, आठ मीटर प्रत, सिकेंड आपका क्या होता है, प् अध्वानी का सरवादिक विएक किस में होता है, तो आपका ठोस में होता है, ये पॉंध्या नखीगा, ठोस में, next, सूरी विग्रण का कौन सा भाग, सोलर कूकर को गर्म कर देता है, तो अवरक्तिकिरण, ठीक है, अवरक्तिकिरण, next, उसमा गत्की का पर्थम नियम, किस चंड की, next, कमरे को ठंडा कैसे किया जा सकता है, कमरे को ठंडा कैसे किया जा सकता है, तो संपीडित गैस को छोड़ने से, ठीक है, दोस्तों, यदि आप हमारे चनल पर नए हैं, तो प्लीज चनल को सब्सक्राइब करें, और अगर आपको वीडियो पसंद आती है, तो बढ़ते हैं ध्वानी तरंगों की प्रकित कैसी होती है इंपोर्टेंट है ध्वानी तरंग की प्रकित कैसी होती है तो यह अनुद्यार्थ तरंग होती है ठीक है अनुद्यार्थ और जो प्रकास होता है यह क्या होता है यह अनुप्रस्त तरंग होता है ठीक है अनुप्रस् कराप्रकास के चिकन प्रिष्ठ से टकराकर वापस लौतने की घटना को क्या खते हैं किसी मनुस Shortly का समानेत ता प करम क्या होता है किसी दीड o Fahrenheit, इसको जो आप लोग comment box में बताइए, degree Celsius में कितना होता है, ये ता आपको Fahrenheit हो गया, आप लोग comment box में बताइए, degree Celsius में मनुसके सरीर का ताप मान कितना होता है, next, चिलाते समय व्यक्ति हमेशा हाथेली को मुग के समीब क्यों रखते हैं, आपने देखा जब लोग चिलाते हैं, क्या करते हैं, हम अपना हाथ जो है मुग के पास लगा लेते हैं, ऐसा क्यों किया जाता है, क्योंकि उस ध्वनी उर्जा सिर्फ एक ही दिसा में इंगित होग इसलिए जो है हाथ लगा जाता है, ठीक है, next, समुद्री जल से सुद्ध जल किस प्रकरिया द्वारा प्राप्त किया जा सकता है, समुद्री जल से सुद्ध जल किस प्रकरिया द्वारा प्राप्त किया सकता है, तो आश्वान की द्वारा, ठीक है, आश्वान बिदी की द् नेक्स्ट, दल्दली भूम से कौन सी गैस निकलती है, इंपॉर्टन प्रस्ट है, दल्दली भूम से कौन सी गैस निकलती है, तो मेथिन निकलता है, ठीक है, मेथिन, पूछा आता है, धान की खेत से कौन सा गैस निकलता है, तो मेथिन निकलता है, नेक्स्ट, मान स्पेसियो में किस अमल की एकठा होने से ठाकावट होती है तो आपका लेक्टिक अमल के जमा होने से नेक्स अंगूर में कौन सा अमल पाजाता है तो अंगूर में आपका टैटरिक एसिड पाजाता है ठीक है अंगूर में आपका का अध्यान ओंकोलोजी नेक्स्ट मानो सरीर में सबसे लंबी कोस्ट का काउंसी होती है तो तंत्रिका कोस्ट का मानो सरीर की सबसे लंबी कोस्ट का होती है नेक्स्ट दात मुख रूप से किस पदार्श बने होते हैं दात मुख रूप से किस पदार्श बने होती है तो पैरामीसियम की आगरती पैर के चपल के समान होती है पाता है तो बिटामिन ए पाया जाता है और विटामिन एक ही बात करते हैं इसका रासनिक नाम होता है तो रेटिनॉल विटामिन एका रासनिक नाम है और इसकी कमी से कौनचा रोग होता है तो रतवधी रोग होता है विटामिन एकी कमी से नेक्स्ट, निम्न में से किस पदार्थ में प्रोटीन नहीं पायाता है, तो प्रोटीन किस में नहीं पायाता है, तो चावलों नहीं पायाता है, ये किसका सम्रिद शुरूत है, तो कार्बो हाइड़ीड का, नेक्स्ट, मानोका मस्तिस्क, लगभग कितने ग्राम का होता है, लगभग 350 ग्राम का होता है, मानोका मस्तिस्क next, रक्त में पाई जाने वाली धातू है रक्त में कौनसी धातू पाई आती है तो आरन यानि लूहा पाई आता है important है ये next है किडवन का उधारण है किडवन का उधारण का है तो दूद का खटा होना खाने की ब्रिद का बनना गीले आटे का खटा होना ये सब किसके उधारण होते हैं, तो किडवन के उधारण होते हैं ये, next, निमन में से कौन सा आहार, मानोशरीर में नए उतको की बृद्धी के लिए पोसक तत्तो प्रदान करता है, मानोशरीर में नए उतको की बृद्धी के लिए क्या जरूरी होता है, तो प्रोटीन किया स शाप कौँं सा है तो घोशला वाने वाला एक मात्र शाप किंग कोबरा है पीछे पड़ चुके हैं नेक्स्ट भारत में पाए जाने वाली सबसे बड़ी मचली कहुंसी है भारत में पाई जैने वाली सबसे बड़ी मचली तो आपका वेल स्वार्ख है नेक्स्ट दाले किसका एक अच्छा स्रोथ होती है तो दाल में सरवाधिक चापा आता है तो आपका प्रोटीन पाया आता है देसी घी में से सुगंध क्यों आती है दाई एसेटिल के करणा देसी घी में सुगंध आती है नेक्स्ट इंद्रधनुस में किस रंग का विच्छे पड़ अधिक होता है यह इंद्रधनुस की बात कर रहा है नेक्स्ट एं तेली वीजन का अविसकार किसने क्या था तो टेली बीजन का अविस्कार आपका जियल बेड ने किया था, जियल बेड ने टेली बीजन का अविस्कार किया था, हीरा चमकदार क्यों दिखाई एता है, बीपिसी के दौर आप उचा गया है, तो आपका स्थामुहिक आंतरिक परावार्तन के करन, ठीक है, इधान के आंत मुख्रूप से मेथन पाजाता है ठीक है मेथन पाजाता है मुख्रूप से गुबर गैस में दूद की सुद्रता का मापन किस यंद्र से किया आता है अभी हमने पड़ा था लेक्टो मीटर से दूद की सुद्रता का मापन किया जाता है अगला सरीर का सबसे अधिक मात्र में सबसे अधिक मात्र में पाया जाने वाला धातु काउन सा होता है तो एलमुनियम होता है ठीक है एलमुनियम प्रति पर सबसे अधिक मात्र में पाया जाता है नेक्स्ट है, मोती मो की रूप से किस पदार्थ का बना होता है, मोती जो होता है, यह किस पदार्थ का बना होता है, यह आपका कैल्शियम कार्बनेट का बना होता है, जो मोती होता है, किस से कैल्शियम कार्बनेट नेक्ट मान वशर में सबसे अधिक मात्रमें कौन सा तत्त्त पाजाता है, पढ़ दखें इसके बारे में सबसे अधिक मात्रमें ऑक्सिजन पाजाता है, अगला है, किस प्रकार के उतक सरीर के सुरच्छा कवच का कारेकरते हैं, तो epithelium उतक, ठिक है, epithelium उतक मनुस्य ने सरपतम किस जन्तु को अपना पालतु बनाया, मनुस्य ने किस जन्तु को सरपतम अपना पालतु बनाया था, तो कुट्ता को बनाया था, सबसे पहले पालतु किस वग्यानिक ने सब अच्छा पर्थम बर्व के दो टुकडो को आपस में घिस कर पिखला दिया तो आपका डीवी ने सबसे अधिक तीवुड़ता की ध्वानिक काउन उत्पन करता है तो आपका बाग जब ध्वान तरंग चलती है, तो अपने साथ ले जाती है, तो आपका उर्जा भी ले जाती, ये पॉंट जहा नखेगा, जब ध्वान तरंग चलती है, तो अपने साथ उर्जा ले जाती है, सूर ग्रहन के समय, सूर का कौन सा भाग दिखाए देता है, तो आपका किरीट दि जिनके अविसकार काउन है, तो आपका सोल्स, सिर्का को लेटिन भासा में क्या कहा जाता है, तो आपका एसिटम कहा जाता है, क्या कहाता है, एसिटम, कपडो से जंग के धब्बे हटाने के लिए प्रियोग किया जाता है, कपडो से जंग के धब्बे हटाने के लिए किसका प लाल सदन रोग इसके करनर होता है तो कावको के द्वारा गण्ये में लाल सदन रोग होता है नेक्सट आम का वनास्पतिक नाम क्या है तो महेंगी, फेरह, इंडिका आम का वनास्पतिक नाम है नेक्स्ट काफी पाउडर के साथ मिला जाने वाला चिकूरी चूड प्राप्थ होता है काफी पाउडर के साथ मिला जाने वाला चिकूरी चूड किसे प्राप्थ होता है तो जणू से नेक्स्ट बिटामिन शी का सबसे अच्छा सुरूत कौन से होता है बिटामिन C किसमें पायाता है, खटे फलों में पायाता है, तो अप्सन में होगा अगर अगर आप अउला अउला लगाएंगे, खटे फल में पायाता है विटामिन C, विटामिन C का रसानिक नाम क्या होता है, एसकार賬 वी अंफल होता है और इसकी कमी से कौण सा रोगोता है तो एसकार वी रोगोता है इसकी कमी से next किसके द्वारा अनुवानशिक्ता के बीज्ञान को अनुवान्शिक्त के कहा गया continuous के दौरा यह वाट्सन के द्वारा कहा गया यह पॉएंट यहां निखेगा अच्छा आनुवनशिक्ता का जनक किसे माना जाता है तो आपका मेंडल को माना जाता है ठीक है मेंडल को नेक्ट निमलिकेत में से उस्मा का सबसे अच्छा सूचालक कौन है? उस्मा का सबसे अच्छा सूचालक पूच रहा है? तापका इसमें अगर ऑसमें ठंडा पानी होगा, ठंडा पानी लगाएंगे आप लोग आप discomfort कोईश प्रौशने स्वालबा करना जरूजि होता है. ने जान भरना नेक्स प्रकास छोटे-छोटे कड़ों से मिलकर बना होता है जिसे कहते हैं प्रकास छोटे-छोटे कड़ों से मिलकर बना होता है जिसे क्या कहता है जिसे होटान कहा जाता है ठीक है होटान अंत्रित यात्री को बाह आकास कैसा दिखाए पड़ता है मने काई बार अंतरच यात्री को बाई आकास काओवा दीखाज तरह और प्रतिविस क्यों से दिखा ये ता है तौ का नीला दिखाए ये ता 10 सुनिला किस वज़िगा इतै तो तो परिकास के प्रकरिडन के वज़े से शल 윈ता अकास कररण और काला क्यों दिखाए टा क्योंकि लेखता है यह महांपे वाई मंटल नहीं पा जाता है अब कास का प्रक्रड़ान वहां पे नहीं होता इसलिए गंश्यातर दिकाए इता है तो मिलग मन्य करका इसीटा है तो और फिस भी आतो कवराल इनकली दिखाए चिटा है यहें चैन। कौंण सा एक कूटफल है क्यों सब्का कूटफल है यह उचाई मापने के लिए किसούμε के लिए ठीक है अल्टिमीटर नेक्स्ट है निमने से कौन सी धातू बिजली के सबसे अधिक सुचालक है बिजली के सबसे अधिक सुचालक धातू कौन सी होती है तापका चाधी होती है यह ध्यां रखिए चाधी नेक्स्ट सूर में होता है तो सूर में आपका हाइड्रोजन और हेलि के पौधे का खाने योग हिस्सा काउन सा होता है तो प्रकंध होता है निमल कितमे से काउन सा रुपांत्रिक तना है तो आपका आलू जो होता आपका रुपांत्रिक तना होता है भोज पत्र उत्पन होता है तो आपका बिटुला की छाल से भोज पत्र जो है उत्पन होता है छोब मंडल सब्द किस बग्यानिक ने सबसे पहले पुरियोग किया था तो दिहा नखीगा टेसरेंग दा बूर ने सबसे पहले पुरियोग किया था दिसर नहीं टेसरेंग दा बूर नेक्स्ट है पिर्थवी से वापस होने वाले सौर विक्रण को क्या कहते हैं पिर्थवी स पर किस प्रकार की तरंगों के रूप में पहुंचता है, सूरे तब पृत्वी पर किस प्रकार की तरंगों के रूप में पहुंचता है, तो लगु तरंग के रूप में पृत्वी पर पहुंचता है, नेक्स्ट, दिवपो की संख्या सरबादिक कहां पर है, दिवपो की संख को क्या कहा जाता है क्या जब शूर्य चंद्रमा यों प्रतवी लगभग 12 सरल रेखा में श्टित होते हैं तो आपका दैनिक उपर एग स्तानी जलवाज दसाम में होता है, तो आपका eridosol, ठीक है, eridosol, next, जल में पनपने वाले पौधे को क्या कहते हैं, जो आपका जल में पौधे होते हैं, उन्हें क्या कहते हैं, उन्हें हाइड्रोफाइट्स कहा जाता है, ठीक है, हाइड्रोफाइट्स, next, मालाबा का अविश्कार किसने क्या था तो रोड जन ने एस्करे का एकसरे का अविश्कार किया था नेक्स्ट, प्याज लैस्टून में गंध किस तत्तू की उपस्तती के करणड होता है, तो पटैसियम के वज़े से, ठीक है, नेक्स्ट, आलू किस कुल से समनित है, तो आलू जो होता आपका सुले नेसी कुल से समनित है, नेक्स्ट, डाल चेनी पेड के किस भाग से प्राप्त की जाती है, जो डाल चेनी मसाला होता है, पेड के किस भाग से प्राप्त की आता है, तो यह आपका पेड की छाल से प्राप्त होता है, नेक्स्ट, तारपीन का तेल किस से प्राप्त होता है, तो हम पढ़ चुके हैं, त प्रॉद ≤ से तारवपीन कँ तेल प्राप्त किया ताहे आता है बावा आजिए के प्रारव में हावाई जहाच का अविश्कार कार के जलवाई में पोड जोल का निरुणा होता है तो भूमद सागरी जलवाई में नेक्स्ट पेट में भोजन को पचाने के लिए निमनांकित में से किसकी खास आउसकता होती है पेट में भोजन को पचाने के लिए किसकी आउसकता होती है तो एंजायम्स की आउसकता होती ह कार्बन का सरबाधिक सुद्ध रूप कौन सा होता है तो ही रहा होता है अला निमन में सदिस रास कौन सी है तो वेक जो होता है क्या है सदिस रास होती है नेक्ट वाहनों से निकलने वाली प्रदूसित गैस मुखता है वाहनों से निकलने वाली प्रदूसित गैस कौन सी है त तो कार्बन मोनो अक्साइड होता है, कार्बन मोनो अक्साइड, अला, पेट्रूलियम से प्राप्त होने वाला मौम, पेट्रूलियम से प्राप्त होने वाला मौम काउन सा होता है, तापका पैराफिन मौम होता है, नेक्स है, नेबू, खत्ता किस कराण से होता है, तो प्रत्विम देखने के लिए आवस्चक धरपन की नियुंतम लंबाई होगी, तो आधा होना चाहिए, अगर आपको अपने सरीर का पूरा चितर देखना हो, तो कितना चाहिए, आपकी इतने लंबाई है, उसके आधे धरपन चाहिए, तो डेड़ मिटर का आधा होगा, 0.75 मीटर, ठीक है, नेक्स्ट, पौधे के किस भाग से काफी प्राप्त होता है, कौपी आपका बीजो से प्राप्त होता है, नेक्स्ट, निमलिखेत में से किस में प्रोटीन का सबसे अधिक सुरोत पायाता है, सरवाधिक प्रोटीन किस में पायाता है, तो सोय बीन में सरवा के करण होता है यानि वाइरस की वज़े से यह होता है नेक्स्ट है जीवद्रव्य जीवन का भौति का धार है या किसका कतन है जीवद्रव्य जीवन का भौति का धार है या किस ने कहा था तो लैमार्क ने कहा था ये नेक्स्ट रेगिस्तान में पैदा होने वाले पौधे कह कहा जाता है तो जीरो फाइट्स कहा जाता है या मरु भिद्ध भी कहा जाता है ठीक है मरु भिद्ध या जीरो फाइट्स सूरी की उस्मा पृतिव पर निमलिकित में से किस प्रकार के संचार माध्यम से आती है सूरी की उस्मा पृतिव पर इसके द्वारा तापका विक्रेड के द्वारा आता है माइक्रो फोन का अभिस्कारा किसे मना जाता है माइक्रो फोन का अविस्कारा किसे मना जाता है तो ग्राहम बिल को माना जाता है माइनो मेटर के द्वारा किसकी माप की जाती है इंप्वार्टेंट है माइनो मेटर के द्वारा तो गैसों का दाब मापा जाता है निमलिकत में से सुधत तक तो काउन सा है तापका सोडियम हो जाता है नेक्स्ट हाइड्रोजन का और सोषड करने वाली धात कौन सी है हाइड्रोजन का और सोषड करने वाली धात कौन सा है तापका पैलेडियम next qri निमलिकित में से किसकी इकाई का नाम है qri जो है किसकी इकाई है तो radioactive धर्मिता की इकाई है qri अलावाई में थोड़ी दे रखने पर किसी धात के उपर हरे रंग के basic carbonate की परजम जाती है वह कौन सिधात होती है तामरिया ताबा होती है next है तारे अपनी उर्जा किस प्रकार प्राप करते हैं तो नाब की सन्योजन के फल सुरू यानि नाब की संलियान से next लोहे पर जंग लगना किसका अधौरान होता है इसके लिए किसका लेप किया आता है तो जस्ते का लेप किया आता है उसपर ठीक है जस्ते का लेप किया आता है जिसे क्या कहाता है तो गैल्मिनी कराण कहा जाता है यह पॉइंट पर आप लोग ध्यान रखेएगा दोस्तों यह रहे आज के प्रस्ट ठीक है आप लोग कमेंट बॉक्स में जरू बताएगा वीडियो कैसे लगी ठीक थैंक यू फॉर व